2014 में थे बागलादेश 2020 आर्थनिती रेक्टी हबे एई तारीकाई बागलादेश स्रंगे दोखिन पुर्बोई शियर देश इन्दोनेश्यो इस्थान पाबे Economist Intelligence Unit EIEUR एक प्रतिवेदोने इतोथ पावागे छे प्रतिवेदोने बालाओ है थे बागलादेश बाजरर आकार और अर्थनितीक प्रपितर पर निर्फट को रे एई पूरा भर्ष देआ है थे Assalamualaikum वीवाज मैं हुए ऐसान खान और आप देख रहे हैं YouTube चैनल आइसान रिक्शन विद आइसान में उमीद करता हूँ आप जहां भी होंगे इंज्वाई करते होंगे मजह में होंगे और फिट फार्ट होंगे दो हजार चालीस तक जी हां बड़ी खबर है जो आपके सामने रख रहे हैं दो हजार चालीस तक बंगलादेश टॉप ट्वंटी मुमालिक की फहरिस्ट में आ जाएगा जी ट्वंटी समिट आपने सुना होगा दो हजार तेश में बंगलादेश ने ऐसा स्पेशल गेस्ट के तोर पर उसमें शिर्कत की थी लेकिन अब बंगलादेश दोहदार चालीस तक टॉप टॉप ट्वंटी जी टीप वाली जो मुमालिक हैं कंट्रीज हैं उनकी लिस्ट में आ जाएगा जी ट्वंटी समट का वकायदा हिस्सा बन जाएगा ये कौन कहा रहा ही मैं नहीं बंगलादेश की हकूमत कह रही है वही और नहीं बंगलादेशी मीडिया इसको खुद से ये खबर चाप रहा है बलके ये जो खबर है ये एकनॉमिक इंटेलिजन्ट यूनिट अमेरिकन बेस एक सर्वे रिपोर्ट सामने आई है वी वार्स उ जो जीडिवी है उस में उस फरिस्त में उस ग्रुप का बकाइदा हिस्सा बन जाएगा लेकिन उसके साथ एक और मुलक का भी बताया गया है वो भी मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो के आखिर में साथ साथ आपको ये बताएं कि बंगलादेश की ये बहुत बड़ी काम इसमें बंगलादेश लगभग और भी यहनि तीन से चार ट्रिलियन की जो इनकी एकानोमी है जो जीडिवी है वो बार हो जाएगी और फिर दो गुना पिछले दस सालों में दो गुना इजाफा हो डबल इजाफा हो डबल इसमें इजाफा किया गया है मंगलादेश की घड नेशिया का जिकर किया गया है इसी के उपर एक वीडियो क्लिप है शौट क्लिप है पहुत शौट क्लिप है फिर हम इसके ये पहले ये वीडियो देखेंगे फिर हम इसके उपर बात करें कि कैसे जनाब बंगलादेश दुनिया में अपना नाम बनाने में दुनिया में तहर क मचा के रख दिया है अपनी कामियाबी का और कामियाबी इतनी के दुनिया भी अब देखें कि कैसे अब उसके उपर रिपोर्ट्स तेहार कर रही है और फिर अमेरिका जैसा इदार अमेरिका अमेरिका का यह इदार है सर्वे रिपोर्ट अमेरिका की तरफ से यह जानी की गई है वो मान रहे हैं वो accept कर रहे हैं कि बंगला देश बह hemen जले हैं और कियसे जिटिवंटी का एक बैकाईदा मेंबर बनने जा रहा है और पिर कैसे जी टुइन समट में बंगला देश को जिस तरह से special guest के तोर पर भारत की तरफ से G20 में बुलाया गया था लास्ट इयर तो इसी तरह मंगला देश अब जाया करेगा लेकिन ऐसे नहीं जाएगा किसी मुलक के तरफ से वीडियो को लाइक भी किया करें और कोमेंट सेक्शन में आप अपनी फीडबाइक से में जुरूर आगा भी किया करें लेंज वीडियो देखे एक आप स्वी टू आन क्यों पन्नो तोस्थ प्रजुक्ति शेबा तेली जगा जोक नवाएन जोगो जालानी ओ गारीर गथा बला हुए छे बीनियोगेर गंतब्ब हिशेबेग गंदेश गुलू चिनेर बीनियोकरेर काची सब्चे आकरशुनी होते बारे तादेर नी एक्टी रैंकिंग करे छे EIEU शे रैंकिंग बा क्रोमतालिकाई बाग्लादिशे रबस्थान दादोष एक दशक आगे दुफजातारो शालो एमोनेटी रैंकिंग करा हुए छिलो शेखाने बाग्लादिशे रबस्थान चिलो बावान्नतमो और था ते गतो एक दसोके चीनेर बिनियोकरेदेर काचे बाग्लादिशे रभाबमुर्ती उद्जल होये छे 12 बचले बाग्लादिशे रबस्थान दितियो बागनादिश बिश्यर उन्नतों मदुरुतों बर्धुन शील अर्थोनीती देश्यर मध्धोबीत जनोगोष्ठी उन्यक बरो एक प्रदिवितन ने बला है चे आगामी एक दोश्रके देश्यर मध्धोबीत जनोगोष्ठी राकार पांच कोटी छाड़िये जाबे और एक देश्यर बिसले शक्टा मनने करें देश्यर माध बेनियोकार देराय क्रिष्ठ जाबे वा जी वा क्या बात है एकनॉमिक इंटेलिजन्ट यूनिट की अमेरिकन बेस ये सर्वेय रिपोर्ट जो सामने आई है कमाल की रिपोर्ट है और फिर बंगला देश के बारे में बड़ी गुड न्यूज है इसके और वो उसमें तो कोई शक नहीं है भई ये सोगते शिया का बड़ा मजबूत मुल्क बन रहा है और फिर आप देखें के इनकी मिल्टरी की दिनी में अपने आपको स्ट्रोंग करती हुए नजर आ रही है बंगला देश और बंगला देश की एकॉनमी जीडिवी और कैसे बंगला देश अपने आपको एक बड़ा मुल्क के तोर पर द की जादा देर नहीं गुझार सकेंगे हमारे बगएर यह हमारे साथ मिल जाएंगे लेकिन भाई आज वो बंगला देश कैसे तरक्की के मनाजल करता हुआ नजर आ रहा है कैसे बंगला देश आज आज टॉप 20 मुमालिक का हिसा बनते हुए नजर आ रहा है दो हजार चालिस में GDP के नहाज से economy के नहाज से और हम क्या कर रहे हैं बदकिस्मती से हमारा क्या बन रहा है हम कर्जे पे कर्जा ले रहे हैं I.M.F की मिनितें तटले कर रहे हैं और क्या कर रहे हैं हम अमरे आपस के लड़ाई जगड़े खदम नहीं हो रहे हैं और जिस तरह से पाकिस्तान में स्यासी इस्तेहकाम की बात करते हैं कि बंगला देश में स्यासी इस्तेहकाम है प्लिटिकल स्टेबिलिटी है वो पाकिस्तान में नहीं है और बंगला देश में है जिसकी वज़ा से आज मैं स्पैसली चीज समझता हूं कि जिसकी वज़ा से आज बंगला देश बहुत ज्याद परसनल होकर लोगों को इस तरह हुटने करती, वहां पर इदारे आजाद हैं, वहां पर जम्हूर की आवाज है, और हम उमीद करते हैं, देखें, ला तक न तू मिर रहमतिल्ला, ला की रहमत से कभी भी मैयूस नहीं होना चाहिए, इंशालला, इंशालला, वो दिन दूर नही है, जो पाकिस्तान की एकॉनमी बेहतर होगी, हो गई थी, आपको पता होगा, ज्यादा दूर ना जाएं, सिर्फ दो साल आपको मैं पीछे ले जाता हूँ, जब इमरान खान की हुकूमत थी, तब पाकिस्तान में टेक्स्टायल इंडस्ट्री बेहतरी की तरफ थी, पाकिस खान के दोर में पाकिस्तान से और्डर हो रहा था, पाकिस्तान की प्रोड़क्स बाहर जा रही थी, कप्ड़े की, पोशाक की, टेक्स्टायल की, क्यों? क्योंकि उस वक्त सियासी इस तहकाम था, क्यों? क्योंकि लोगों को एतावाद था, उस वक्त पाकिस्तान में इस तर इंट्रस्टिंग वीडियो है अमेरिकन मीडिया है वो इसके उपर बात कर रहे हैं तब तक के लिए मुझे दें इजाज़त देखते रहेगा इसान रियक्शन अपना बहुत बहुत ख्यार रखियेगा अल्ला हाफिस